राधे राधे। सब्सक्राइब कीजिए सुनीता खोखर चैनल को, बेल आइकन दबाइए, कान्हा जी की वीडियो की नोटिफिकेशन पाइए।
राधे राधे, Sunita Knitting में आपका बहुत बहुत स्वागत है। आज हम जीरो से एक नंबर कान्हा जी के लिए ड्रेस बनाने जा रहे हैं। तो हम बनाएँगे ग्यारह नंबर सिलाई से। हमेशा छोटे कान्हा जी आपका ड्रेस जो बनाते हैं आप ग्यारह नंबर से बनाइएगा और फोर प्लाई की ऊन बेबी ऊन इस्तेमाल कीजिएगा। तो कान्हा जी जो मतलब कि साइज़ में सबके फ़र्क होता है कान्हा जी के, तो जिनके कान्हा जी डेढ़ इंच ऊँचे, इतने ऊँचे या पौने दो इंच या फिर दो इंच हैं, वो बारह फंदे डालकर अपने कान्हा जी के लिए ड्रेस बना सकते हैं। और जो दो से ऊपर आ जाते हैं, यानी कि एक नंबर से ऊपर, तो वो चौदह या सोलह फंदे भी डाल सकते हैं। तो उनके हिसाब से जो है आपकी चौड़ाई अब दस नंबर से बनाते हैं तो ये चीज़ नेक की बड़ी हो जाती है। तो हम भी बारह फंदों से बना रहे हैं, तो दो सिलाइयाँ हम उल्टी उल्टी बनाएंगे। जैसे कि मैं बड़ी ड्रेस में भी मैंने बनाया, सेम हम इसी तरीके से पहला फंदा बिना बुना ले सकते हैं, लेकिन फर्स्ट सिलाई में आप बना लीजिए। तो हम उल्टे उल्टे फंदे दो सिलाइयाँ बना लेते हैं। छोटे ड्रेस में <laughs> हमेशा ऐसे फंदे निकल जाते हैं थोड़े, तो इस तरीके से आप इसमें एक सिलाई भी बना सकते हैं, दो भी बना सकते हैं। तो ये हम एक सिलाई बना के दिखाते हैं। आज हम एक बनाएंगे क्योंकि छोटी ड्रेस है। तो ये हमने एक सिलाई उल्टी उल्टी बना ली है। तो ये देखिए इस तरीके से हमने एक सिलाई उतार ली है। अब हमें इन्हीं फंदों को डबल करना है। ये बारह फंदे, इनको हम चौबीस फंदे बना सकते हैं, लेकिन हम किनारे किनारे जो है फंदे इनको नहीं बनाएंगे, बीच के जो दस फंदे हैं उनको ही डबल करेंगे। क्योंकि छोटी ड्रेस है, बड़ी ड्रेस में हम दो का कर सकते हैं, तीन का बॉर्डर बना सकते हैं, इसमें हम एक ही फंदा शुरू का बिना बना लेंगे और बाकी दस फंदे बीच के जो हैं उनको हम डबल कर देंगे। तो पहला फंदा हमने उल्टा बनाया, उनको पीछे किया और उसी फंदे को हम सीधा बना लेंगे। एक तो तरीका ये होता है फंदे बढ़ाने का, चाहे तो आप ऐसे बना सकते हैं या दूसरा तरीका जो मैं पहले ड्रेस में मतलब कि डाल चुकी हूँ वो भी कर सकते हैं। ये एक बार आगे से एक बार पीछे से, तो हम इसमें इसी तरीके से बढ़ा लेते हैं, जिससे कि जिसको जो आसान हो वो कर सकता है। उनको आगे किया, पहले उल्टा बनाया, उनको पीछे किया, फिर उसी फंदे को हमने सीधा बना लिया। ये सबसे आसान तरीका है और सबसे पुराना तरीका है जब इस तरीके से लोग फंदे बढ़ाते थे। तो हम सारे बीच के फंदों को दस को बीस बना देंगे, तो टोटल हो जाएंगे हमारे बाईस फंदे।
तो लास्ट में आ गए हम और जो लास्ट का फंदा है वो हम उल्टा ही बनाएँगे। दो सिलाइयाँ हो गई हमारी और ये हमारे फंदे बाईस हो गए हैं। अगर आपको उल्टा उल्टा वाला बॉर्डर बनाना है या मतलब सॉरी पूरी उल्टी उल्टी चोली बनानी है तो आप उल्टी उल्टी बना सकते हैं, सीधा उल्टा बनाना है तो वो भी बना सकते हैं। लेकिन इसमें हम इस तरीके से उल्टा उल्टा ही बनाएँगे। पहला फंदा बिना बना लिया, बाकी सारे फंदे हमने उल्टे बना लिए। तो ये हमने बनाए हैं ज़ीरो साइज़ के लिए और एक नंबर कान्हा जी के लिए। तो इसमें हमें बहुत ज़्यादा हमारी चोली लंबी नहीं बनेगी। जैसे ज़ीरो नंबर कान्हा जी के लिए एक इंच बहुत रहता है और एक सिलाई एक्स्ट्रा बना देंगे तो एक नंबर कान्हा जी के लिए हो जाएगा। तो थोड़ा सा एक को लूज और एक को थोड़ा फिटिंग में आ जाता है, इतना ही फ़र्क होता है, लेकिन दोनों साइज़ों को आ जाता है। तो ये हमने उल्टी सिलाई बना ली, तीसरी सिलाई और चौथी सिलाई भी हम उल्टी बना लेंगे। टोटल हो जाएगी हमारी चार सिलाइयाँ। अगर आप स्पेशल बना रहे हैं ज़ीरो साइज़ के लिए तो बस चार सिलाइयाँ बहुत हैं, लेकिन इसमें हम छः सिलाइयाँ बनाएँगे। ये देखिए तो ये चार सिलाइयाँ हो गई हमारी और एक सिलाई बनाएँगे हम डार्क शेड से, जिससे कि आउटलाइन हो जाएगी। छोटे कान्हा जी की बड़ी बाजू की ज़रूरत नहीं होती क्योंकि उनके ये जो योग है यही घूमकर पूरा फुल स्लीव में आ जाता है। अगर आप थोड़ा सा लंबा बना लेते हैं। आउटलाइन आप क्रोशे से भी कर सकते हैं अगर आप नहीं बनाना चाहते। ये देखिए, जो हमने फंदे बढ़ाए थे उससे एक डिज़ाइन की लाइन भी बन गई है। देखिए, अभी टोटली बाईस फंदे हमारे हो गए हैं। अगर आपको चौड़ाई और ज़्यादा बड़ी बनानी है तो आप यहाँ पर दोनों तरफ एक एक फंदा बढ़ा सकते हैं, यानी कि चौबीस फंदे कर सकते हैं। अब हम यहाँ पर कलर जो है चेंज कर लेंगे। ये देखिए, इस तरीके से आप बांध के बाद में फिनिशिंग कर सकते हैं या साथ साथ इसको बना सकते हैं। तो ये देखिए, ये हमने यहाँ से एक सिलाई बनाई थी, तो ये हम सीधी साइड इसको रख रहे हैं, ये हमारी सीधी साइड है। देखिए, तो यहाँ से हम उल्टी उल्टी सिलाइयाँ बनाएंगे डार्क शेड से इस तरीके से, और इस धागे को इस तरीके से दबा सकते हैं आप, और इसको हम बाद में यूज़ करेंगे।
तो दो सिलाइयाँ हम, सॉरी एक ही सिलाई बनाएँगे क्योंकि हमें सिर्फ ये छोटी ड्रेस है तो आउटलाइन ही करनी है हमने डार्क शेड की बस। तो ये देखिए एक सिलाई हमने बना ली है। अब हमें आगे के पीछे के जो भी फंदों को, यानी कि बीच के फंदे अलग-अलग करने हैं, तो हम इस सिलाई से घटाते भी रहेंगे। सॉरी ये सिलाई में यानी कि पूरी हमने एक उल्टी बनाई है, लेकिन इसमें हमें फंदे आगे रखने पीछे रखने, जैसे ये हमारे फ्रंट के हैं, दो, दो फंदे हो गए, एक बिना बना लिया, तीन और ये चार फंदे। अब यहाँ पर हम चार फंदे घटा देंगे इस तरीके से उल्टी सिलाई पे। एक फंदा घट गया हमारा, सिलाई में वापस लिए दो का एक करना हमने, ये दो हो गए, ये फिर सिलाई में उल्टा किया, तीन हो गए, फिर सिलाई में उल्टा किया और ये चार फंदे हमने घटा लिए, क्योंकि बहुत ज़्यादा मोटे हाथ नहीं होते हैं कान्हा जी के। अब यहाँ पर हम एक फंदा हमारा सिलाई में, दो, तीन, चार, पाँच और ये छः, छः फंदे हमने पीछे रखे हैं। यहाँ पर एक, दो, तीन, चार फंदे घटा देंगे और चार लास्ट के। तो फिर से हम दो फंदों का एक फंदा इस तरीके से करेंगे, एक, दो, तीन, चार, सिलाई में एक है और तीन इधर उल्टे बना लेंगे। तो ये हो गया हमारा मेन काम। अब यहाँ से इस धागे को कट कर देंगे बाद में काट के। अब हम पिंक से जो है बनाना शुरू करेंगे। जो हमारा धागा यहाँ पर पिंक था तो इसको हम बाद में बांध लेंगे। इससे अब हम इस तरीके से उल्टा उल्टा बनाना शुरू करेंगे। इन सारे फंदों को हम इकट्ठा कर देंगे। ये चार फंदे हमने ले लिए और ये पीछे के छह फंदे भी उतार लिए। आप यहाँ पर जैसे इकट्ठा भी कर सकते हैं, लेकिन मैं इसमें जीरो से एक नंबर कान्हा जी के लिए बना रही हूँ, इसलिए मैं इन सारे फंदों को बुन रही हूँ और साथ साथ इकट्ठा कर रही हूँ। ये देखिए हमने सारे फंदे इकट्ठे कर दिए, चार चार फंदों की हमने बाजू बनाई। तो ये हमारा योग बन के तैयार हो गया है और आउटलाइन भी आ गई है। देखिए जैसे मेरी बड़ी चोली में थी। अब यहाँ पर आप जितनी भी लंबी चोली बनाएं आपकी चॉइस है ये। जैसे मेरे कान्हा जी को एक नंबर सॉरी एक इंच का अच्छे से आ जाता है, लेकिन हम ये जीरो से एक नंबर कान्हा जी के लिए बना रहे हैं तो हम सवा इंच की चोली बनाएंगे। तो यहाँ पर हमें चार या चार सिलाइयाँ बहुत रहेगी, उल्टी उल्टी हम चार सिलाइयाँ बना लेते हैं।
एक तो हमने ये सबको इकट्ठे किया, इसके अलावा हम तीन सिलाइयाँ और बना लेंगे। ये पहले उतारा हमने और इस तरीके से दो लाइनें बना लेंगे। अगर आपको ज़्यादा लगता है लंबा बनाना है तो आप तीन लाइनें भी बना सकते हैं, यानी कि छः सिलाइयाँ भी आप बना सकते हैं। तो ये सिलाइयाँ बना लेते हैं हम। ये देखिए हमारी दो धारियाँ आ गई, हमने तीन सिलाइयाँ बनाई थी, सॉरी तीन सिलाइयाँ बनानी थी, तो ये हमारा उल्टी तरफ आ रहा था तो हमने पांचवी सिलाई भी बना ली है। तो इस तरीके से आपको दो धारियाँ डालनी है। अगर आपको चोली लंबी बनानी है तो आप एक धारी और डाल सकते हैं, यानी कि दो सिलाइयाँ कर सकते हैं। तो यहाँ से मेरी टोटल पांच सिलाइयाँ हो गई है। वो कैसे, क्योंकि हमने यहाँ पर उल्टी सिलाई से धागा लगाया था, जोड़ा था सबको इकट्ठा, फिर सीधी बनाई, फिर उल्टी बनाई, फिर सीधी बनाई, फिर उल्टी बनाई। अब हम यहाँ पर तो ये टोटल हमारी जो है लेंथ आप देखिएगा, यहाँ से हम नापेंगे पूरा नेक के इधर से। ये देखिए थोड़ा सा एक इंच से ज़्यादा ही हमारा एक पॉइंट। अब हम जाली बनाएंगे तो उससे हमारी लेंथ जो है एक इंच से ऊपर हो जाएगी, जो कि जीरो से एक नंबर कान्हा जी के लिए। तो ये देखिए कितनी अच्छी चोली बन गई हमारी। अब हम यहाँ से जाली डालनी शुरू करेंगे और इसी को हम आगे आगे बढ़ाते रहेंगे, जिससे हमारा घेरा बहुत ही अच्छा बनेगा। तो आपको सिर्फ गिनती का ध्यान रखना है। ये देखिए पहला फंदा मैंने बिना बुना लिया, इसको आप ऐसे ही लीजिएगा और यहाँ से हम सीधा फंदा बुनेंगे एक। ये देखिए यहाँ पर इसको गिन लीजिए फर्स्ट वाले को, इससे आपको दिक्कत नहीं रहेगी। और यहाँ से मैं ये देखिए इस तरीके से घुमाकर ऊपर से ले रही हूँ फंदा, जिससे यहाँ पर हमारी जाली डलेगी। अब हम सीधा उल्टा बनाएंगे। ये देखिए एक फंदा बना लिया हमने, फिर उनको आगे किया, फिर सीधा फंदा बना लिया, फिर उनको आगे किया, यानी कि हर फंदे पे हम जाली डाल रहे हैं फर्स्ट लाइन में, ये आपको ध्यान रखना। उनको आगे किया और सीधा बनाया, उनको आगे किया, सीधा बनाया। इसी तरीके से हम सारे फंदे बना लेंगे। तो आपको ये ध्यान नहीं रखना कि हमने कहाँ जाली डालनी है। आप सिर्फ पहली लाइन में आप हर सिलाई पर, सॉरी हर फंदे पे जाली डाल रहे हैं। हर बार आगे करते हैं, फिर सीधा फंदा बुन लेते हैं, फिर आगे करते हैं, फिर सीधा फंदा बुन लेते हैं, फिर उनको आगे करते हैं, फिर सीधा फंदा बुन लेते हैं। इस तरीके से हमने बना लेना है। लेकिन लास्ट के फंदे पर हम उनको आगे नहीं करेंगे और सीधा फंदा नहीं बुनेंगे, उनको आगे करके सिर्फ उल्टा फंदा बुन लेंगे, क्योंकि इस पर किनारे किनारे पे हमने जाली नहीं डालेगी, हमारा उल्टा ही चलेगा दोनों तरफ से। अब हमें उल्टी सिलाई पूरी उल्टी बनानी है। पहला फंदा फिर बिना बुना लिया और इस तरीके से सारे फंदे हम उल्टे बना लेंगे। तो ये जाली वाला फंदा है, इसको भी हम इस तरीके से उल्टा बना लेंगे। तो बीच के सारे फंदे हमारे डबल हो गए हैं। पूरी सिलाई उल्टी बना लेते हैं। तो ये देखिए हमने लास्ट में आ गए हैं। इन्हीं जालियों में से हम डोरी डालेंगे कान्हा जी की कमर पे। ये देखिए लास्ट का फंदा हमारा तो ये हमने उल्टी सिलाई बना ली है, ये देखिए जाली डल गई है पास पास में, जिसमें कि आप डोरी डाल सकते हैं। अब पहला फंदा, अब आपको ध्यान रखना, मैंने जब सीधी साइड से मैंने जाली डाली थी, सीधी साइड पे ये पहला फंदा बिना बुना एक, इसको मैंने गिना था एक, तो अब हम इसको गिनेंगे फिर से, ये बिना बुना लिए एक, और सीधा फंदा हम बुना लेंगे दो। पहले एक के बाद जाली डाली थी, अब हम दो के बाद जाली डालेंगे, यानी कि उनको आगे करेंगे, और ये एक फंदा बुना और ये दो, फिर उनको आगे किया, फिर दो फंदे बुने, पहले एक बुना था, अब हम दो बना रहे हैं, उनको आगे किया एक दो, उनको आगे किया एक और ये दो, इस तरीके से पूरा बना लेंगे। लास्ट में आ गए हैं, उनको आगे किया और दो फंदे बनाए, एक और ये दो। तो लास्ट के दो ही बचे हैं, तो इनको नहीं हम जाली डालेंगे क्योंकि हमने लास्ट वाले पे नहीं डालनी, तो इसलिए हम उनको आगे करके, सॉरी लास्ट वाला हम एक ही ऐसे बुन लेंगे और इस तरीके से, चाहे तो आप जाली डाल सकते हैं, सॉरी मैं आपको दिखाई देती हूँ। ये देखिए हमने दो फंदे बुने, उनको आगे करके हम एक फंदा सीधा बना लेंगे और इसको भी गिन लेते हैं, तो दो ही फंदे हो गए हमारे, आपका जिससे कि दिक्कत ना हो कि नहीं एक बचा दो बचा। मैं बिल्कुल आपको ये देखिए यहाँ पर भी हमने दो फंदे बना लिए, लेकिन लास्ट का फंदा उल्टा बनाया है क्योंकि हम इसको गिन रहे हैं तो इसको भी गिनेंगे। तो इसमें आपको ये नहीं रहेगा इसके साथ में जाली डालनी, इसके साथ में आप सिर्फ गिनती पे ध्यान दीजिएगा, आपका बिल्कुल गलत नहीं होएगा। और उल्टी सिलाई हम फिर से उल्टी बना लेंगे। तो ये उल्टी सिलाई हम जाली वाले फंदे भी बना लेते हैं, जैसे उल्टी सिलाई बना के फिर से हम सीधी पे आते हैं। तो ये देखिए हमने पूरा बना लिया। अब हमें फिर से गिन, शुरू में ही गिनती करनी है, ये ध्यान रखना है। पहला फंदा लिया, ये पहला गिनना एक, उनको पीछे किया। अब दो के बाद जाली डाली थी, हम तीन के बाद डालेंगे, एक ले चुके हैं, दो और ये तीन, तीन फंदे लिए, फिर उनको आगे किया और एक दो तीन, फिर उनको आगे किया, एक दो तीन। ये देखिए जाली अपने आप सही आएगी, उल्टी सिलाई पूरी उल्टी। अब अगली बार आएंगे तो चार के बाद, उससे अगली बार आएंगे पाँच के बाद, उससे आगे आएंगे छः के बाद। छः के बाद हम नहीं बढ़ाएंगे क्योंकि छः गुना फंदे हो जाएंगे हमारे, तो छः तक बनाकर आते हैं। तो ये देखिए हमने इतना बना लिया और घेरा हमारा जो है बहुत ज़्यादा बड़ा नहीं होता है उनका, या चाहे आप कॉटन का जिसका भी बनाते हो डेढ़ इंच से ज़्यादा नहीं होता है। ये देखिए जितनी कान्हा जी की हाइट होती है उतना आप घेरा बनाइए। अगर आपके कान्हा जी दो इंच लंबे हैं तो आप दो इंच का घेरा बना लीजिए, अगर पौने दो हैं तो मतलब कि हाइट के हिसाब से आपको घेरा बनाना है। तो यहाँ पर हम दो इंच का ही घेरा बना लेते हैं। ये देखिए अभी हमारा डेढ़ इंच के करीब बन चुका है, थोड़ा सा सवा ये देखिए, सवा इंच का बन चुका है। तो अभी हमें बनाना है अभी। तो देखिए, मैं यहाँ पर पाँच फंदे तक बना चुकी हूँ। अब ये लास्ट वाला छठा फंदा मैं आपके सामने, घेरा पाँच में भी अच्छा बन जाता है। अब आपकी चॉइस आपको कितना हैवी घेरा चाहिए। तो ये देखिए, पहला फंदा बिना बना लिया, इसको गिना हमने, उनको पीछे किया एक, दो, तीन, चार, पाँच और ये छः। छः फंदों के बाद हम उनको आगे कर रहे हैं और इसी तरीके से हम अपनी एक, दो, तीन, चार, पाँच और ये छः फिर उनको आगे कर रहे हैं। तो ये लास्ट हमारी लाइन है, इसको हम बना लेंगे। और देखिए लास्ट में जो है मेरा, मैं अभी लास्ट में आके बताती हूँ आपको, ऐसे नहीं बताती, इस तरीके से मैं लास्ट तक पहले बना लेती हूँ। देखिए लास्ट में आगे मैं तीन फंदे बना चुकी हूँ, चार, पाँच, छः, उनको आगे किया और फिर से छः फंदे बने, एक, दो, तीन, चार, पाँच और ये छः। फिर उनको मैंने आगे किया, लेकिन लास्ट में मेरे यहाँ से शुरू से दो दो फंदे हैं तो इनको दो दो ही बनाना है। ये नहीं कि दो फंदे तो हम उनको आगे नहीं करें, यहाँ पर हमारी जाली डलेगी, तो उनको आगे करके हमने एक और ये लास्ट के उल्टा और उल्टी सिलाई पूरी उल्टी। एक चीज़ और बता देती हूँ मैं आपको, जैसे अब बड़े साइज़ का बना रही हूँ, यहाँ से तो हमारा एक ही फंदा था इसलिए हमने इसको गिना है, लेकिन दो या तीन फंदों का अगर आप पट्टी बनाते हो तो उन पट्टी को नहीं गिनना आपको, क्योंकि यहाँ मेरा एक फंदा था इसलिए मैंने गिना है। तो जैसे आप दो फंदों की पट्टी बनाते हो तो फिर आप यहाँ से एक छोड़कर जाली डालिए, यानी कि इन दो को नहीं गिनना, इसको गिनना है। तीन की डालते हो तो आप इसको गिनिए। तो ये जितने बड़े कान्हा जी की होगी तो साइड की पट्टी भी तो चौड़ी होगी ना, तो पट्टी वाले फंदे आपको नहीं गिनने। उल्टी सिलाई बना लेते हैं, उसके बाद हम फंदे नहीं बनाएंगे। देखिए कितनी अच्छे से आप देखिए सीधी सीधी लाइन आ रही है। अगर आप देखोगे नहीं इसके ऊपर जाली डाली, मेरे पास एक कमेंट आया था और मेरे को ये चीज़ बताई थी किसी ने कि मेरे को दिक्कत होती है, मेरी जाली इधर उधर हो जाती है, तो इसलिए आप सिर्फ गिनती करके डाल रहे हैं, देख नहीं रहे इनको, तब भी बिल्कुल सही आ रही है। ये चीज़ आपको बस गिनती के साथ बनाना है। तो ये देखिए हमने उल्टी सिलाई बना ली है। अब ये हमारा घेरा जो है, जैसे मैं बता चुकी हूँ पहले भी कि जितने आपके कान्हा जी की हाइट हो उतना आपको बनाना है। तो यहाँ पर नीचे की तरफ आप कोई भी अपने मनपसंद डिज़ाइन डाल सकते हैं या सिंपल कलर चेंज करके उल्टी उल्टी सिलाइयाँ करके भी आप इसको बंद कर सकते हैं। बाकी मैंने एक दो वीडियो में नीचे लेस बनाई, वो लेस बनाकर आप इसको ख़त्म कर सकते हैं। तो इसमें हम एक आसान सा डिज़ाइन डालेंगे। उससे पहले हम दो सिलाइयाँ सीधी और एक उल्टी बना लेंगे, क्योंकि ये भी हमारी जाली थी। तो हम दो सिलाइयाँ, ये पहला फंदा बिना बुना ही लेना है और इसको हम इस तरीके से आगे से रखना जिससे उल्टी इस तरीके से आउटलाइन बने, क्योंकि मुड़ता नहीं है इससे। और एक सीधी और एक उल्टी सिलाई बना लेते हैं। उसके बाद हम कलर चेंज करके नीचे का कुछ डिज़ाइन बनाएंगे या बॉर्डर बना सकते हैं, जो भी आपकी चॉइस हो। ये देखिए अब हम कोई गिन नहीं रहे, सीधी उल्टी सिलाई बना रहे हैं।
ये देखिए हमने दो सिलाइयाँ बना ली है, एक सीधी एक उल्टी। अब यहाँ पर अपना कलर जोड़ देंगे। तो जैसे मैंने बताया, आप चाहे तो उल्टी उल्टी सिलाइयाँ बनाकर भी बंद कर सकते हैं। तो ये पहला फंदा हमारा उल्टा है, इसको हम इस तरीके से बुन लेते हैं। अभी हम जैसे बिना बुना उतार रहे थे, यहाँ पर हम इसको बुन लेते हैं, उनको पीछे करते हैं और ये फंदा जो है हम एक बिना बुना उतार लेंगे और एक फंदा सीधा बुनेंगे, फिर एक फंदा बिना बुना उतारेंगे और फिर एक फंदा सीधा बुनेंगे। जो पिंक वाला है वो हम ऐसे उतार रहे हैं और अपना डार्क शेड से एक फंदा बुन रहे हैं। ऐसे ही हम जो है पूरी सिलाई बना लेंगे। उनको पीछे ही रखना है। ये देखिए पीछे ही मेरी ऊन और आगे से मैं इसको इस तरीके से थोड़ा सा आप कोई भी हल्का फुल्का डिज़ाइन डाल सकते हैं। तो इस तरह से हम एक बिना बुना लेके और एक बुनते हुए सीधा हम लास्ट में आ गए हैं। तो ये लास्ट का हमारा ऐसे उतार लेंगे हम इसको, या आप जैसे इसको बुन भी सकते हैं, इसको हम बुन ही लेते हैं जिससे आपको दिक्कत ना हो। तो इसको हम उल्टा, क्योंकि हमारा यहाँ पर लास्ट में उल्टा है तो इसको हम इस तरीके से उल्टा बना लेंगे और यहाँ पर हम इसे बिना बुना ही लेंगे और ऊन को पीछे की तरफ ले जाएंगे और सीधी ही सिलाई करनी है। ये जो हमने बनाया है डार्क शेड से, हमारा धागा पिंक तो है नहीं, तो इसको हम सीधा बनाएंगे और इसको फिर से बिना बुना इस तरीके से उतारेंगे और फिर हम एक सीधा फंदा बुनेंगे। यानी कि सेम हम फिर से यही रिपीट कर रहे हैं। ये देखिए इसको बुना, पिंक वाले को ऐसे उतार लिया और फिर इसको बुना और इसको इसी तरीके से उतार लिया। तो इस सीधी सिलाई पर ही हमने यहाँ पर किया था, सीधी पर ही हम यहाँ पर करें, ऐसे ही हम इसको भी बना लेंगे। क्योंकि डिज़ाइन हमें छोटा बनाना है, क्योंकि हमारी जो ड्रेस है वो छोटी है। तो ये आपको बड़ी ड्रेस के हिसाब से कोई बड़ा डिज़ाइन डाल सकते हैं आप, यानी कि बॉर्डर पे जो अच्छा लगे डिज़ाइन वो आप इस पे डाल सकते हैं। ऐसे बना लेंगे हम। ये देखिए लास्ट में आ गए हैं हम। इसी तरीके से बिना बुना फंदा जो पहले था उसे बिना बुना लिया और जो बुन रहे थे उसको हम सीधा बना रहे हैं। इस लास्ट वाले फंदे को हम उल्टा बनाएंगे क्योंकि हमारा जो दोनों किनारे पे दोनों तरफ से उल्टा फंदा चल रहा है। तो ये देखिए फिर से हम यहाँ पर आ गए हैं। तो कुछ अभी हमारा डिज़ाइन दिख नहीं रहा है। अब हम इसको एक सीधी एक उल्टी सिलाई बनाएंगे डार्क शेड से। ये हम इसी तरह बिना बुना ले लेंगे, उनको पीछे करेंगे और अब हम पिंक भी बुन लेंगे। ये देखिए इस तरीके से। तो सारे फंदे हम इस तरीके से सीधे बना लेंगे और उल्टी सिलाई को हम उल्टा बनाएंगे। देखिए सीधे सीधे फंदे बना रहे हैं हम। ये देखिए, उल्टी सिलाई पूरी हम उल्टी बनाएँगे। ये हमने सीधी बनाई है। तो ये चार सिलाइयों का डिज़ाइन है। इस तरीके से हम उल्टी सिलाई बना लेंगे। तो ये आपके ऊपर आपको कितना बड़ा घेरा बनाना है, लंबाई बनानी है, उस हिसाब से आप डिज़ाइन को कम या ज़्यादा कर सकते हैं। ये देखिए हमने पूरा सिलाई उल्टा बना लिया। चाहे तो आप इसी डिज़ाइन को फिर से रिपीट कर सकते हैं अगर आपको घेरा ज़्यादा बड़ा चाहिए, लेकिन मुझे नहीं चाहिए, मेरे को इतना ही चाहिए क्योंकि मेरे कान्हा जी बहुत बड़े नहीं हैं तो फिर घेरा बहुत ज़्यादा बड़ा लगता है, कान्हा जी छोटे से लगते हैं। ये देखिए यहाँ पर मैं डोरी डालूँगी तो ये पूरा ही दो इंच के करीब बन चुका है। तो यहाँ पर मैं अब पिंक कलर से सीधी सिलाई बनाऊँगी और उल्टी पर इसको बंद कर दूँगी और ये धागा मैं यहाँ से कट कर दूँगी। तो ये देखिए हमने यहाँ से धागा कट करके इसके साथ बाँध दिया है और ये बाद में हम सारे धागे जो है अच्छे से फिनिश कर लेंगे, यानी कि सुई धागे की हेल्प से। ये देखिए अब पहला फंदा हम इस तरीके से उल्टा ही बनाएँगे। ये देखिए हम पूरा इसको उल्टा बनाएँगे तो यहाँ पर थोड़ा सा इस तरीके से आता है, इसलिए हम इसको सीधा बनाएँगे, उल्टे पे बंद करेंगे। ये देखिए तो पूरी सिलाई हम इस तरीके से सीधी बना लेंगे और उल्टी सिलाई पर हम इसे सीधे से ही बंद करेंगे, जिससे कि यहाँ पर हमारे एक लाइन आ जाए। ये देखिए हमने सीधी सिलाई बना ली है, अब इसको हम बंद कर देंगे क्योंकि हमें घेरा ज़्यादा बड़ा नहीं चाहिए। तो आप चाहे तो इस तरीके से दो का एक कर सकते हैं। ये देखिए ऐसे, तो पीछे से इस तरीके से आउटलाइन आ जाएगी। या आप सीधा सीधा भी बना सकते हैं या फिर आप लेस वाला डिज़ाइन भी बना सकते हैं, ये आपके ऊपर है। तो ये हमने एक इस तरीके से देखिए मैं पहले भी बना चुकी हूँ। ये दो बार हमने पहला फंदा बुना और ये तीसरी बार हमने फंदा बुना, तीन बार इसको बुना, फिर सिलाई में डाला, फिर इसको हमने इसके साथ में बंद कर दिया, एक और ये दो। फिर इस फंदे को हम तीन बार तीन बार बुनेंगे, एक दो तीन, और सिलाई में डालकर हम एक बार दो का एक करेंगे, फिर सिलाई में डालेंगे, फिर दो का एक करेंगे, फिर इस फंदे को तीन बार बुनेंगे, एक दो तीन, और फिर दो फंदों के साथ में एक किया, फिर दोबारा सिलाई में डाला, तो यहाँ पर दो फंदे हमने इस तरीके से बंद कर। तो बार बार ऐसे रिपीट करेंगे तो ये देखिए हमारी कुछ लेस इस तरीके से आएगी सीधी साइड से। ये देखिए कितनी सुंदर लग रही है। तो ऐसे हम पूरे घेरे को बंद करेंगे।
तो देखिए लास्ट में आ गए हमने एक बार बन, बना चुके हैं इसको, फंदे को सिंगल को, ये दो और ये तीन। आप दो के बाद भी कर सकते हैं, ऐसा नहीं कि आपको तीन ही करने हैं, और सिंपल भी बंद कर सकते हैं। और ये लास्ट के दो फंदे हमने इस तरीके से बंद कर दिए हैं और इसमें से हम इस धागे को कट करके निकाल देंगे। तो ये देखिए हमारी लेस बनके तैयार हो गई। जैसे जिनको क्रोशिया नहीं आता उनके लिए ये मैंने बनाया है। तो यहाँ पर हम डोरी डाल के तैयार कर लेंगे। साथ में सेम हम इस तरीके से कैप भी बना लेते हैं। ये देखिए सेम हमने कैप बनाई है कान्हा जी की। तो इसमें हमने कुछ नहीं, ये सी बिल्कुल यही डिज़ाइन हमने जो यहाँ पर डाला है, ऊपर इतना ही डिज़ाइन हमारा ये, जैसे हमने चार सिलाई का डिज़ाइन डाला और लेस तैयार करी है। ये चौदह फंदे हैं, चार सिलाई हमने सीधी उल्टी बनाई है, फिर सेम हमने नीचे वाला डिज़ाइन जो है ऊपर बना दिया है। और इसको हम इस तरीके से फोल्ड करके यहाँ से सिलेंगे और यहाँ से चुन्नटें डाल देंगे तो हमारा छोटा सा कैप बनके तैयार हो जाएगा। तो ये देखिए हमने कैप बना ली है, इसको हमने इस तरीके से पलटा तो ये देखिए कितनी सुंदर सी हमारी कैप बनके तैयार हो गई है। इसको आप और छोटा बनाना चाहते हैं तो 10 और 12 फंदों पर भी इसको बना सकते हैं। अगर आपको कान्हा जी की फिटिंग में चाहिए तो ये भी तब भी कैप बनके तैयार हो जाएगी। अगर इसको आप दो नंबर के लिए बनाना चाहते हैं तो इसको 10 नंबर से आप बना लीजिए, इतने ही फंदों में आपके दो नंबर कान्हा जी को भी ये कैप आ जाएगी, क्योंकि ऊन है खिंचती है। तो ये हमारी 11 नंबर से हमने बनाया, इसलिए हमारी ऊन भी पतली, इसलिए हमारी कैप ये देखिए कितनी छोटी सी अच्छी सी बनी है। तो इसको आप 10, 12 और 14 फंदों में आप एक से जीरो से दो नंबर तक इसको बना सकते हैं। सिर्फ आपका ऊन का और सिलाई का फ़र्क हो जाएगा। और ये देखिए हमारी ड्रेस भी बनके तैयार हो गई। इसमें हमने इस तरीके की डोरी डाल दी है फर्स्ट वाली जाली में। अगर आपको घेरा कम चाहिए तो आप जाली को कम कर सकते हैं, एक जाली को कम, यानी कि पाँच गुना तो आपको फंदे चाहिए ही कोई भी ड्रेस बनाए। और ये देखिए हमने जो फ्रिल बनाई कितनी अच्छी लग रही है। क्रोशिया में आप अच्छी अच्छी बना लेते हैं, लेकिन जिनको क्रोशिया आता है वो तो बना लेते हैं, लेकिन जिनको क्रोशिया नहीं आता उनके लिए मैं बनाती हूँ, जिससे वो भी अपने कान्हा जी के लिए अच्छी फ्रिल वाली ड्रेस बना सकें। मैंने फुल फ्रिल वाली ड्रेस भी इसमें बनाई हुई है, आप देख सकते हैं मेरे चैनल पे। अगर आपको ये ड्रेस अच्छी लगी है, कान्हा जी की कैप अच्छी लगी है और आप बूट भी बनाना चाहते हैं तो मैं उसका लिंक डिस्क्रिप्शन पे डाल दूंगी। जीरो से एक नंबर कान्हा जी के लिए मैंने निटिंग में बूट बनाए जिसकी बहुत ही प्यारी फिटिंग आई है, क्योंकि मैं अपने कान्हा जी को पहनाती हूँ। तो इसके भी बाद में मैं बूट उसी साइज़ के बनाऊँगी। तो अगर आप पूरा सेट बनाना चाहते हैं तो देख सकते हैं। अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी तो प्लीज़ इस वीडियो को लाइक करना ना भूलिए। कमेंट में राधे राधे लिखिएगा। वीडियो देखने के लिए धन्यवाद। राधे राधे।